मित्रों, आप सभी को मैंने कल या पूर्व वीडियो में ये बताया था कि विलेज का विकास कैसे हुआ। उसकी अगर मैं समरी दूँ तो ये कहना चाहूँगा कि अफ्रीका के जंगलों से निकलकर जब मानव मैदानों में आता है तो उस मैदानों में उसने देखा कि उसे क्लाइमेट चेंज का सामना करना पड़ा था। और उस क्लाइमेट चेंज के बाद उसके अंदर बायोलॉजिकल चेंजेस भी हुए थे। उस बायोलॉजिकल चेंजेस से उसके शरीर में जहाँ अनेक परिवर्तन हुए थे, वहीं क्लाइमेटिक चेंज के द्वारा प्रकृति से उसके संबंध में परिवर्तन हुआ था। बड़े पशु गायब हुए थे, छोटे पशु आए थे और इस प्रकार से उसने एक छोटा सा ग्रुप निर्मित किया था। उस ग्रुप में उसने सारे रिश्ते नाते का विकास किया था और यह काल या कार्य आप कह सकते हैं मध्य पाषाण युग का था। मध्य पाषाण युग के अंतिम दिनों में ही मनुष्य जानवरों को पालने लगा था और पहला पालतू जानवर या पहला पशु मित्र उसका कुत्ता बनकर आया था। लेकिन समय बदलता गया और शिकारी मनुष्य जंगलों के जो सीड्स थे, बीज थे, उसे दूर जाना चाह रहा है और दूर जाने की इस प्रक्रिया में उसने मैदानों में जंगलों के बीज को बोया था और वही बीज से जो प्रोडक्शन आया, उसी प्रोडक्शन से उनके अंदर एक अतिरिक्त आप कह सकते हैं कि जागरूकता आई और उस जागरूकता के कारण खेती की शुरुआत हुई। क्योंकि खेती की शुरुआत के बाद या आप कह सकते हैं कि खेतों में फ़सलों के लगने के बाद उसकी सुरक्षा करना और उसे सींचना, खाद देना की भावनाओं के कारण वे अपने खेतों के इर्द गिर्द बसने लगे थे और उनमें अस्थाई जीवन का आरंभ हो चुका था और इस अस्थाई जीवन ने ही ग्राम्य जीवन का विकास किया था। अब जब ग्रामीण जीवन हो गया तो उस ग्राम्य जीवन में संघर्ष भी शुरू हुआ था और यह संघर्ष उस समय और बढ़ा जब वे लोहे के ज्ञान से परिचित हो गए। लोहे का उन्होंने प्रयोग किया और लोहे का प्रयोग करके अतिरिक्त उत्पादन प्राप्त किया। जब अतिरिक्त उत्पादन आया तो अतिरिक्त उत्पादन से बचत आई और यही जो बचत है, वही बचत ट्रेड का विकास करेगी। तो आइए अब हम लोग देखते हैं कि ट्रेड का विकास या व्यापार और व्यवसाय का विकास कैसे होता है। तो आप देख रहे होंगे, एक इमेज आपके सामने दिख रही होगी। इस इमेज में दिखाया जा रहा है कि बहुत सारे लोग एक खेत में बुआई कर रहे हैं। ज़ाहिर सी बात है कि इसमें बहुत सारे लोग लगे हुए हैं, लेकिन समय बदलेगा और जब समय बदला तो इसमें क्या चेंज आ रहा है। आप देखेंगे कि समय में क्या बदलाव आ रहा है। क्योंकि ये लोग खेतों में लोहे का प्रयोग कर चुके हैं और इस प्रयोग के कारण आप देख रहे हैं कि ये उत्पादन इनके पास मैक्सिमम हो रहा है और जैसे ही उत्पादन मैक्सिमम होगा, सरप्लस प्रोडक्शन देखिए नीचे लिखा गया है, तो ये जो मैक्सिमम उत्पादन आ रहा है यही मैक्सिमम उत्पादन है जिसे पाने के लिए या बनाए रखने के लिए वो करेंगे क्या, अधिक से अधिक लौह उपकरणों का प्रयोग करना चाहेंगे और लौह उपकरणों को पाने के लिए वे लोग कहाँ जाएँगे? तो ज़ाहिर सी बात है कि देखिए पुनः आप बैक हो जाइए और यहाँ पर देखिए कि ये सारे लोग जो खेतों में कार्य कर रहे हैं, ठीक है, इनमें से एक ऐसा बंदा उत्पन्न होगा जिसके पास फुर्सत आएगी। क्यों फुर्सत आएगी? क्योंकि उसके उसको खेतों में जाने की ज़रूरत नहीं है। खेतों में जाने जाए बिना ही वो मैक्सिमम उत्पादन हो सकता था। अब यही फुर्सत का जो लड़का है, यही यहाँ के जो उत्पाद है इसको देखिए ये लाद करके और कहाँ जा रहा है, तो आप कहेंगे कि सर ये जा रहा है लोह लोहे का कार्य करने वाले के पास, मतलब लोहार के पास।
यही जाएगा बढ़ई के पास, क्लियर? और फिर इसका परिणाम क्या होगा कि यह लोहे के उपकरणों को, लकड़ी के उपकरणों को क्रय करेगा। अब क्रय करने के लिए वह किसका प्रयोग करेगा? तो आप कहोगे कि सर वह बार्टर का प्रयोग करेगा या विनिमय का प्रयोग करेगा, अदला बदली करेगा, मतलब अपना अनाज दे करके और क्या करेगा, लौह और लकड़ी या कपड़े इत्यादि में उसे बदलेगा, ठीक है। और जब ये प्रक्रिया उसने शुरू किया तो इसी प्रक्रिया का नाम है बाजार तंत्र, ठीक है। अब देखिए, लेकिन बाजार विकसित कैसे हो रहा है? तो देखिए, बाजार विकसित होता है एक आर्टिशियन के कारण। आर्टिशियन का मतलब शिल्पी के कारण, उत्पादक के कारण। और ये उत्पादक कौन-कौन है प्रारंभिक उत्पादक में? तो आप एक तो देख रहे हैं लोहे का कार्य करने वाला या लौह कार्य, दूसरा है लकड़ी में काम करने वाला बढ़ई, फिर कपड़े में काम करने वाला व्यक्ति जो जुल्हा है, ठीक है। यही पहली बाजार तंत्र का, ठीक है, पहला सबूत है। फिर ये लोग जहां रहेंगे वहीं पर बाजार बनेगा, क्लियर। और ये जो बाजार बन रहा है, ठीक है, यही बाजार से अब क्या करेगा ट्रेडर्स, माल को लेगा और माल को लेकर के यह आगे जाएगा। आगे कहाँ जाएगा? तो आप कहेंगे कि सर आप पुनः ध्यान दें, तो यहाँ कह रहा है कि craftsmen and merchant form their own organisation known as guilds, ठीक है। तो ये बाजार के बाद यह जिन जिन स्थानों पर जाएगा, तो बीच में दूर के स्थानों पर जाने के लिए, क्योंकि वह पैदल जा रहा है या किसी पशु गाड़ी से जा रहा है, मुख्यतः बैलगाड़ी या घोड़े गाड़ी से जाता था, तो ऐसी स्थिति में थोड़ी दूर जाने के बाद वह उन स्थानों पर रुक जाता था ना जहां पर जल स्रोत था। तो उस व्यापारी से कुछ पाने के लिए जो आसपास के सेवक हैं वो लोग वहां आकर के रहने लगे थे। और क्यों आकर रहने लगे थे? क्योंकि व्यापारियों से उनको लाभ मिलता था, व्यापारी उनसे सेवा लेते थे और सेवा के बदले उनको चुकता करते थे, ठीक है। तो ऐसी स्थिति में जो पड़ाव हुआ व्यापारियों का, वह पड़ाव भी शहर में बदला था। क्लियर? मैं सोचता हूं कि आप ये चीज भी समझ गए होंगे। लेकिन एक चीज देखिए, समय बदलता गया और जब समय बदला तो जो उत्पादक है उसके सामने भी चुनौती आई और जो व्यापारी है उसके सामने भी चुनौती आ रही है। तो इस चुनौती का समाधान करने के लिए दोनों ही अपना अपना एक संघ या संगठन बना लेंगे, ठीक है, जिसे यहाँ लिखा गया है, ठीक है, क्राफ्ट्समैन एंड मर्चेंट्स, मतलब शिल्पी और ये व्यापारी, कर have formed their own organisation, मतलब शिल्पी और ये जो व्यापारी हैं ये दोनों ही अपना ऑर्गेनाइजेशन बना रहे हैं, अपना संघ और संगठन बना रहे हैं। यही जो संघ और संगठन है ना, इसी को गिल्ड्स कहा जाता है। अगर हिंदी में आप बात करें तो इसी गिल्ड को हिंदी में हम लोग श्रेणी कहते हैं। क्लियर? <coughs> अब ये जो श्रेणियां हैं ये बनाई क्यों जाती थी? क्लियर? तो श्रेणियां आप याद रखिएगा, चाहे वो क्राफ्ट्समैन हो चाहे वो व्यापारी हो, उनके हितों की रक्षा के लिए बनाई जाती थी। क्लियर? और इनका खुद का कानून होता था, इनका स्वयं का एक कॉन्स्टिट्यूशन था, ठीक है। और इनके कानून को क्या कहा जाता था, ठीक है, तो आप कहेंगे कि सर श्रेणी धर्म कहा जाता था, ठीक है, गिल्ड लॉ के नाम से उसे जाना जाता था। आप ये चीज देखिए कि ये जो गिल्ड लॉ बन रहा है तो कह रहा है कि the guild of craftsman performs five function. जो उत्पादक वर्ग है, क्राफ्ट्समैन है, शिल्पी है, उसका जो संगठन है वो पांच प्रकार के कार्य को करता था, ठीक है। अब ये पांच प्रकार के कार्य कौन-कौन कर रहा है, तो उसमें दिखा रहा है कि पहला, जो अपने नए सदस्य आ रहे हैं उन नए सदस्यों को वह प्रोवाइडिंग ट्रेनिंग टू मेंबर्स, अपने सदस्यों को एक उचित प्रशिक्षण देता है। इसके बाद और भी वो कार्य करता है। वो कार्य क्या करता है? सप्लाइंग रॉ मटेरियल, ठीक है, अपने जो सदस्य हैं, ठीक है, उत्पादक हैं, उनको वह कच्चा माल सप्लाई करता है। इसके अतिरिक्त वह और क्या कर रहा है, तो आप कहेंगे कि जो माल निर्मित हो जाता है उस निर्मित माल का वह डिस्ट्रीब्यूशन करता है, ठीक है। और फोर्थ वर्क इसका क्या है, तो फोर्थ वर्क इसका है protecting the interest of its member, अपने सदस्यों के हितों के लिए वह कार्य करता है। और एक पॉइंट, लास्ट पॉइंट इसका है कि determining the price of their products, और अपने यहाँ जो उत्पादन हो रहा है उस उत्पादन का वह मूल्य निर्धारित करता है। अब श्रेणी धर्म इतना ताकतवर था या श्रेणियां इतनी ताकतवर थी कि राज्य का जो कानून था वह इसमें हस्तक्षेप नहीं करता था। क्लियर?
और जो श्रेणियाँ हैं, यह अपने सदस्यों के व्यक्तिगत जीवन में भी हस्तक्षेप करती थी। लेकिन राज्य, अब आपसे एक प्रश्न उठता है, आपके सामने पूछा जा सकता है कि राज्य कब इस, इनके मामले में हस्तक्षेप करता था? तो आप याद रखना, जब दो या दो से आ, आ, दो या दो से अधिक श्रेणियाँ आपस में लड़ जाती थी तो ये करते क्या थे? फिर ये स्टेट का सहयोग लेते थे, तभी स्टेट उसमें हस्तक्षेप करता था, अन्यथा स्टेट इसमें हस्तक्षेप नहीं करता था। क्लियर? और अब आपको ये पाँच पॉइंट आपको समझ में आ गए होंगे। लेकिन अब एक क्वेश्चन आपसे और पूछते हैं कि श्रेणी संकट क्या है? तो आप याद रखिएगा, श्रेणियों का संगठन मुख्यतः जाति आधारित था। और जातियाँ बनती कैसे हैं? व्यवसाय से। जैसे कुम्हार का कार्य क्या है? बर्तन बनाना। क्लियर? लेकिन अगर कुम्हार जाति ही बर्तन बनाने के व्यवसाय से अलग हो जाए तो उसे श्रेणी संकट कहते हैं। किसी सदस्य के छोड़ देने से या मर जाने से श्रेणियों का संकट नहीं होता था, अपितु श्रेणी संकट उस समय उत्पन्न होता था जब कोई मतलब जाति ही, ठीक है, अपने मूल पेशे को छोड़ जाती थी, तो उसी को श्रेणी संकट कहा जाता था। और अब ठीक ऐसी ही बातें आती हैं कि जो व्यापारियों का अपना संगठन है उसका क्या कार्य था। तो देखिए, कह रहा है कि जो मर्चेंट्स गिल्ड्स हैं वो क्या कर रही हैं, तो कह रहा है कि जैसे क्राफ्टमैन या शिल्पी लोग अपने व्यापारियों, अपने सदस्यों के हितों की रक्षा करती थी, वैसे जो व्यापारी संघ हैं वह कह रहा है कि protect the interest of traders and trade. जो व्यापारिक संगठन है ना, वह भी व्यापार की रक्षा करती हैं, व्यापारियों की रक्षा करती हैं। क्लियर? और फिर कह रहा है कि both types of guild, both type of guilds also acted as bank. चाहे वो गिल्ड शिल्पियों की हो, चाहे वो गिल्ड या श्रेणी व्यापारियों की हो, ठीक है, ये दोनों ही श्रेणियाँ बैंक का काम करती थी। देखिए, ये बैंक आपको दिखाया जा रहा है। क्लियर? फिर इसके बाद एक प्रश्न आपके सामने और आता है They provide benefits to depositors. अब जब ये बैंक का काम कर रही हैं तो इनके पास जो डिपॉजिट होती थी, ठीक है, उस डिपॉजिटर्स को, ठीक है, जिसने डिपॉजिट किया था उस डिपॉजिटर्स को वह लाभ भी देती थी और इसके बाद खुद अपना भी लाभ लेती थी और साथ में ही वह रिलीजियस जो धार्मिक संस्थान है उसका भी ये भरण पोषण करती थी। क्लियर? अब ये देखिए, ये डिपॉजिट्स दिखाया जा रहा है, ये बैंक की अपनी डिपॉजिट्स है, ये कंप्लीट डिपॉजिट्स है। अब बैंक क्या करेगा भाई, एक तो अपना लाभ ले लेगा, भाई बिना लाभ के वो क्यों काम करेगा। दूसरी चीज होगा कि जो डिपॉजिटर्स हैं, जिसने जमा किया है धन, उसको तो देंगी ही देंगी। इसके साथ एक काम वो और करती हैं, क्या कार्य करेंगी? तो आप कहेंगे कि यह धर्मालय चलाती थी, धर्मालयों को बड़े-बड़े दान दिया करती थी। क्लियर? और एक चीज आप याद रखिएगा, यह जो विदेशी ट्रेडर्स थे उनको सर्टिफिकेट भी देती थी और विदेशों में जो व्यापार करने वाले लोग थे उनको भी हुंडी, जिसे हिंदी में कहते हैं चेक, भी जारी करती थी। तो अब मुझे लगता है कि आपको ट्रेड का डेवलपमेंट कैसे हुआ यह समझ में आ गया होगा, और टाउन्स का डेवलपमेंट कैसे हुआ तो ये भी आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि देखिए जो व्यापारी होता है, जो उत्पादक होता है, वो कृषि का कार्य तो करता नहीं, वो गैर कृषि का कार्य कर रहा है, वो उत्पादन कर रहा है, ठीक है। तो जो उत्पादन कर रहा है वही शिल्पी है, ठीक है, वही, ठीक है, उत्पादक है, और जो उस उत्पाद को बेच रहा है वही व्यापारी है। अब ये सभी लोग क्या कर रहे हैं, गैर कृषि कार्य करते हैं, और ये जिस स्थान पर रहते हैं, ठीक है, वहां पर क्या होगा, ठीक है, वहीं पर ये बाजार विकसित होगा। यही बाजार जब धीरे-धीरे बड़ा होगा तो वह Town में बदल जाएगा, ठीक है, क्लियर। अब देखिए, और यही टाउन्स क्या हो रहा है, ठीक है, धीरे-धीरे टाउन्स या शहर यही धीरे-धीरे बग-, बड़ा होकर के, ठीक है, आधुनिक ये स्वरूप को लेगा। क्लियर? अब आपके सामने एक चीज आ रहा होगा कि देखिए जो प्रारंभिक व्यापार हुआ करता था, ठीक है, जब आदिम मानव ने अपना व्यापार शुरू किया तो वो व्यापार उसने कैसे किया, बार्टर के माध्यम से किया था। बार्टर का मतलब क्या है, भाई आपने मुझे गेहूं दिया तो मैं आपको उसके बदले चावल दे दूंगा, मतलब विनिमय। तो barter trade over long distance was a challenging task. लेकिन कह रहा है कि देखिए जो विनिमय का साधन है वो आसपास के लिए तो ठीक है, लेकिन जो दूर दराज का व्यापार है उसमें बार्टर सिस्टम तो नहीं चल पाएगा ना। ऐसा तो है नहीं कि आप ईरान में गेहूँ लेके जाएँगे और वहाँ से कोई चीज़ लेकर आएँगे। तो ये एक टिपिकल कार्य है, ठीक है। तो इस समस्या के समाधान के लिए, ठीक है, क्या किया गया? तो आप कहेंगे कि सर सिक्के जारी किए गए और ये सिक्कों में जो भारत का प्राचीनतम सिक्का है उसे कहा जाता है, ठीक है, पंच मार्क है। देखिए लिखा है to solve this problem the use of currency began. किस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए? ये जो बार्टर है ना, अदला बदली से जो आप सामान खरीद रहे हैं, उस अदला बदली के सामान को खरीदने से बड़ी समस्या आ रही थी। इस समस्या के समाधान के लिए उन्होंने क्या किया, करेंसी को जारी किया। और ये जो करेंसी है, ठीक है, जो पहली करेंसी है उसे हम पंच मार्क कहते हैं। देखो जो पंच मार्क होता है, ठीक है, इसी को दो नामों से भी हम लोग जानते हैं, ठीक है। पहली चीज आप याद रखना, हिंदी में इसे आहत मुद्रा कहा जाता है। आहत मुद्रा ये नाम किसने दिया? तो आप कहोगे कि सर ये वासुदेव शरण अग्रवाल ने दिया था, ठीक है। लेकिन इस सिक्के का जो पंच मार्क नाम है वह किसने दिया था? तो आप जानते हो, ठीक है, जेम्स प्रिंसेप ने दिया था। ये वही जेम्स प्रिंसेप हैं जिन्होंने अशोक के, ठीक है, दिल्ली टोपरा अभिलेख को पहली बार पढ़ा था। अब ये बनाते कैसे थे, ठीक है, तो आप कहेंगे कि सर यह तांबे या सिल्वर, चांदी के किसी प्लेट को ले लेते थे और उस प्लेट पर जो है तमाम प्रकार की आकृतियाँ, ठीक है, ये उत्कीर्ण कर देते थे। क्लियर? तो इस प्रोसेस को, जिस प्रोसेस से ये बनाया जाता था उसे कहा जाता था bent bar technique, bent bar technique. तो जो पंचमार्क सिक्के हैं वह benchmark, bench, bent bar technique से ही बनाए जाते थे। क्लियर? आपके सामने यही मैटर मुझे देना था और आपको समझाना था, ठीक है। आज इतना ही। Great good day.